हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप? ईश्वर की कृपा से आप सब ठीक ही होंगे। मैं लता शर्मा अपने चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। ये देखिए, ये जो है रेडीमेड कुर्ती है, जिसमें जो है आगे का गला जो है पहले से ही बना हुआ है। ये मैंने रेबदार कपड़ा लिया हुआ है, जो मैं जो बैक के पार्ट में लगाऊंगी। ये देखिए, इस तरह रेबदार कपड़ा हमने कम से कम पौना इंच की कटिंग की हुई है। इसमें आप अपने मेजरमेंट के अकॉर्डिंग जो है काट सकते हैं। ओके, इस तरह का रेबदार कपड़ा जो मैंने बहुत सारा काट रखा है। अब मैंने जो है ये बैक का पार्ट है मेरा, इसमें मैं अगर तुरपाई करूँगी तो ये कुर्ती अच्छी नहीं लगेगी, इसलिए मैं इसमें भी रेबदार कपड़ा लगाऊंगी जिस तरह से फ्रंट के कुर्ती में है। ये देखिए, चार इंच मैंने इसमें लंबाई ली हुई है, ढाई इंच यहाँ से लिया हुआ है, ढाई इंच ऊपर से लिया हुआ है और इस तरह से इसमें जो एक इंच की मैंने इसमें गोलाई दी हुई है। इस तरह से जो मैंने जो है बैक के बैक के पार्ट में जो है गोल गले की कटिंग कर दी है। अब हमने जो इसमें रेबदार कपड़ा लगाना, किस तरह से लगाना ध्यान से देखिएगा। ये मेरी उल्टी साइड है और उल्टी साइड से ही मैंने इसको लगाना है। तीनों पल्लों को ये देखिए, बिल्कुल तीनों सिरों बराबर लिया हुआ है, तीनों कपड़ों को रेबदार कपड़ा डबल लिया हुआ है और इसे तीनों कपड़ों को बिल्कुल एक बराबर लेकर जो इसके ऊपर से जो मैंने सिलाई डालनी है, कम कपड़ा इसमें रखना है। आप देख सकते हैं किस तरह से रेबदार कपड़ा लगाना है। इसमें खींच रखनी है हमने जो रेबदार कपड़ा लिया हुआ है और नीचे गले को नॉर्मली पकड़े रखना है ताकि हमारा गले में जो है झोल ना पड़े, इसलिए हमने इसमें ये जो रेबदार कपड़े इसको हल्का सा खिंचाई खिंचाई डालनी है इसमें और नीचे जो नॉर्मल रखना है। इस तरह से हमने इसमें जो सिलाई डाल देनी है। ओके, अब हमने क्या करना है, अगर आपने एक्स्ट्रा लिया हुई है, मैंने सिलाई पहले इसमें बिल्कुल कम आधा इंच से भी आधा इंच जो है उसके ऊपर से सिलाई डाली हुई है। इसमें मुझे कटिंग करने की ज़रूरत नहीं है। अब मैंने इसको सीधा कर देना है और इसके ऊपर से भी सिलाई लगानी है। ये मेरी सीधी साइड है और सुई से अगर कोई धागे निकले हुए दिख रहे हैं तो सुई से आप इसको अंदर कर सकते हैं और इस तरह से हमने इसके ऊपर से सिलाई लगानी है। ये गला हमारा बहुत ही अच्छा बनेगा और बिल्कुल परफेक्ट बैठेगा। मैं आपको समय समय पर जो अच्छी अच्छी वीडियो देती रहती हूँ। आप मेरे चैनल को प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए ताकि मैं आपको इससे भी और अच्छी वीडियो बनाकर दूँ।
ये देखिए हमने जो इस गले को भी ऐड कर दिया इसमें। सुई से जो अगर धागे दिख रहे हैं वो सुई से अंदर को कर देने हमने। हमारी फिनिशिंग जो है बहुत अच्छी होनी चाहिए। ये देखिए बैक का भी बिल्कुल गोल गला बन गया हमारे, बिल्कुल अच्छी शेप आई इसमें, कोई लटका हुआ नहीं है कपड़ा, बिल्कुल स्ट्रेट सीधा अच्छा गला आया हुआ है। प्रेस से जो और भी अच्छा बैठेगा। अब बिल्कुल रेडीमेड कुर्ती की तरह लग रहा है, क्योंकि आगे से भी इसमें पहले से गला बना हुआ था और बैक के पार्ट का भी हमने गला बना दिया। इसमें शोल्डर से शोल्डर स्टिच करेंगे। ये देखिए कितना सुंदर गला बन गया है। साइड में आप जो इसमें स्टिच लगा।